हेलो फ्रेंस वेलकम टू हरी टेक्निकल दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि अगर आपके पास इस तरह का लिथियम बेटरी है कोई भी बेटरी है जो 20 बोल्ट से नीचे रहता है उसको आप मल्टी मीटर से कैसे चेक करें जैसे कि यह खराब हो जाएगा तो आप इसमें कितना भोल्ट है आपको जिसे चार्ज करेंगे और यह कितना सो करेगा यह आपको अगर जानना है तो इस वीडियो बने रहा है लास्त तक देखिए जाने समझे और सीखे तो चलिए दोस्तों दोस्तों देख सकते हैं यह मेरे पास एक लिथियम बेटरी है जो 3.7 वोल्ट का है और 1200 mh का बेटरी है ठीक है तो दोस्तों इसको हम जो कैसे चेक करेंगे तो इसको मल्टी मिटर से कैसे चेक करेंगा वह मैं इसमें बताऊंगा तो दोस्तों यह देखिए यह DC का साइन होता है तो आप मल्टी मिटर को 200 पर सेट कर लिजेगा इस तरह से देखिए यह वाल अरेंज पर आपको सेट करना है उसके बाद में दोस्तों इसको बैटरी को ले लिजेगा और दोस्तों इसका प्लस प्लस में दीजेगा माइनस में दीजेगा जिससे देखिए यह माइनस का साइन दे रहा है यह नहीं देगा ठीक है तो आप देख सकते है इधर में प्लस है और इधर माइनस है तो मैं इसको उल्टा कर लेता हूं और इधर प्लस माइनस लगा रहा हूं तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं और दोस्तों देखिये तीन पॉइंट बोल्ट करीबРЕ दे रहा है मेरा बैटरी तो दोस्तों इस तरह से यह वालद इसेम हैं यह भी इतना ही दे रहा है यानि कि एधी यह फुल चार्ज है यह यह जो बैटरी है मेरे पास यह पूरा फूल चार्ज है तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कितना वोल्ट इसके अंदर है और अगर कोई-कोई बैटरी जैसे मान लीजिए खराब होता है तो वो कितना है जीरो जो करेगा तो आपको इसी में चेक करना है ठीक है इसे 24 सेट करके चेक किजिएगा दोस्तो ये छोटा सा विडिएो है छोटा सा न नोलेज है तो दोस्तो वीडियो पसंद आये विडियो को लाइक कीजे करना मत बुले तेकनिकान